Hello dear student, I hope you all are fine. In this video, we are going to start our new topic measurement of length. Dear student, इस वीडियो में हम मेजरमेंट ऑफ लेंथ के बारे में पढ़ेंगे। मेजरमेंट कैसे होता है लेंथ का। सो, स्टार्ट करते हैं। A vernier calipers is use for length to an accuracy of ten की power minus four metre. Vernier calipers एक स्केल होता है जिसको हम किस लिए इस्तेमाल करते हैं, लेंथ को मेज़र करने के लिए। बहुत छोटी मीटर स्केल होता है बच्चों, हमारे पास एक स्केल होता है, वो सेंटीमीटर की लेंथ को मेज़र कर सकते हैं हम उससे। लेकिन वर्नियर कैलिपर्स टेन की पावर माइनस फोर मीटर की जो हमारी लेंथ है उसको मेज़र करने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं। ये हमारी लैब के अंदर है। मैं आपको जब भी आप स्कूल में आएंगे तो मैं आपको फाइंड आउट करना भी इसको सिखाऊंगी। ओके, तो वर्नियर कैलिपर से हम कितनी लेंथ निकाल सकते हैं, टेन की पावर माइनस फोर मीटर तक की लेंथ निकाल सकते हैं। सेकंड स्केल होता है हमारा स्क्रू गॉज और स्फेरोमीटर। तो इससे भी हम क्या कर सकते हैं, लेंथ को फाइंड आउट कर सकते हैं जो हमारी टेन की पावर माइनस फाइव मीटर तक की होती है। ठीक है, लेकिन कुछ लेंथ बहुत ज़्यादा छोटी होती हैं, जैसे एटम्स की टेन की power minus ten angstrom, nucleus की टेन की पावर माइनस फिफ्टीन एंगस्ट्रॉम। तो उसको हम इन स्केल से vernier calipers, screw gauge, spherometer से फाइंड आउट नहीं कर सकते। तो कुछ मेथड हैं उनको फाइंड आउट करने के, वो हम इस चैप्टर में, इस टॉपिक में डिस्कस करेंगे। तो मेजरमेंट ऑफ लार्ज डिस्टेंस, तो स्टार्टिंग हम करेंगे, पहले हम एटम्स की लेंथ हो गई, ठीक है डियर स्टूडेंट, तो ये क्या हो गई शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, ये शॉर्टेस्ट भी, और क्या हो गई एक लेंथ, क्या हो गई मेजरमेंट ऑफ लार्ज डिस्टेंस। तो लार्ज भी हमें निकालनी है, लार्ज डिस्टेंस जैसे यहाँ से सन से अर्थ तक की दूरी कितनी है, ठीक है, एक प्लेनेट की दूसरे प्लेनेट से कितनी दूरी है, तो लार्ज डिस्टेंस भी हो गई हमारी। और शॉर्ट डिस्टेंस जैसे एटम की डिस्टेंस हो गई, मॉलिक्यूल की, न्यूक्लियस की, तो ये सभी डिस्टेंस कैसे मेज़र होती हैं, कैसे फाइंड आउट करते हैं हम, कौन सा मेथड लगाते हैं, तो वो हम डिस्कस करेंगे। तो फर्स्ट टॉपिक में हम डिस्कस करेंगे अपना मेजरमेंट ऑफ लार्ज डिस्टेंस। तो हम कैसे मेज़र करते हैं लार्ज डिस्टेंस को, उसको बोला जाता है, जब हम मेजरमेंट करते हैं लार्ज डिस्टेंस का, उसको बोलते हैं हम parallax method. को क्या बोलते हैं बच्चों, parallax method. तो स्टार्ट है करते हैं यहाँ से। व्हेन, जब you hold a pencil in front of you against some specific point on the background and look at the pencil first through your left eye. ठीक है, अगर आप यहाँ पर क्या रखते हैं, एक पेंसिल रखी हुई है, ये ऐसे रखी हुई है पेंसिल, ठीक है, पेन है। अब आप क्या करते हैं, अपनी राइट आईज को क्लोज कर लेते हैं और लेफ्ट से देखते हैं। ठीक है, क्या आपने क्या किया, पेन रखा और अपनी लेफ्ट आई से राइट आईज को क्या कर ले, क्लोज कर ले अपने हैंड से और लेफ्ट आई से देखें। ठीक है, And then look at the pencil through your right eye B. उसके बाद क्या करें आप, अपनी लेफ्ट हैंड को आईज को बंद कर लें और राइट हैंड राइट आई से देखें। You will notice that the position of the pencil seem to change change with respect to the point on the wall. आप देखेंगे जो आपकी पोजीशन थी उसकी पेंसिल की वो आपको चेंज दिखाई देगी और इसी डिस्टेंस को क्या बोलते हैं हम, पैरेलैक्स बोलते हैं। और जो उन दोनों के बीच की हमारी डिस्टेंस इसको हम फाइंड आउट करते हैं तो यही क्या होता है, हमारा parallax method होता है। डियर स्टूडेंट, मैं आपकी लैंग्वेज में इसको समझाती हूँ। सपोज ये एक पेंसिल है, आप क्या करें, अपनी राइट आइज़ क्लोज कर लें, ठीक है, राइट आइज़ क्लोज कर लें, लेफ्ट आई से देखें, उसके बाद रखें इसको, फिर उसके बाद आप अपनी ये वाली दूसरी आइज़ क्लोज कर लें और नेक्स्ट दूसरी आइज़ से देखें, तो आपको उन दोनों के बीच में लगेगा कि एक डिस्टेंस दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो आप एक रखेंगे तो उसके दोनों के बीच में एक दूरी दिखाई देगी। सपोज़ ये एक दूरी है तो उसी को क्या बोलते हैं हम, पैरेलैक्स बोलते हैं, पैरेलैक्स, ठीक है। तो अब हम बात कर लेते हैं, सपोज़ यहाँ पर अर्थ के ऊपर हम डिस्टेंस निकालना चाह रहे हैं, ये अर्थ है हमारी, अर्थ के ऊपर टू पॉइंट्स है ए एंड बी, और यहाँ पर ये क्या है, एक पॉइंट है, सन मान सकते हैं आप, कोई भी पॉइंट है, यहाँ तक की हमें दूरी निकालनी है, ठीक है। तो हमें क्या निकालना है, डी निकालना है। सपोज ये वाली डिस्टेंस हम जो दूरी निकालना है उसको कैपिटल डी बोल देते हैं। अर्थ के ऊपर हमने कितनी दूरी ली है ये तो हम फाइंड आउट कर ही सकते हैं डियर स्टूडेंट्स, है ना, कितनी दूरी ले सकते हैं हम, two two kilometre, three kilometre, और फिर उसके बाद जो ये एंगल है ये फाइंड आउट कर सकते हैं कि हमने कितने एंगल से इसको मिलाया है। तो इसका फॉर्मूला होता है ये वाली डिस्टेंस निकालने का, सन से जो अर्थ की डिस्टेंस है कैसे निकाल लेंगे, D equals to B upon theta. B यानी कि जो हमारे पास ये अर्थ है, अर्थ के ऊपर हमने दो पॉइंट लिए, उनसे हमने दो आर्क किए, ड्रॉ किए, सिक्सटी सपोज सिक्सटी डिग्री के एंगल पे किए, और ये हमने रख लिया, ये भी सिक्सटी किलोमीटर है, तो सिक्सटी अपॉन सिक्सटी, तो हमारा डी कितना जाएगा, वन, है ना। तो इस तरीके से हम क्या निकाल सकते हैं, parallax method से अपना जितनी भी डिस्टेंस है एक प्लेनेट से दूसरी प्लेनेट की निकाल सकते हैं। If D is the diameter of the planet and alpha the angular size of the planet, यदि डी क्या है, डायमीटर है प्लेनेट का, और अल्फा क्या है, एंगुलर साइज है प्लेनेट का, तो अल्फा को हम क्या लिख सकते हैं, small D upon capital D, ठीक है। तो अगर हमारे पास एंगुलर साइज होगा वो कितना होगा, alpha equals to small D upon capital D. उसके बाद dear students, estimation of very small distances, बहुत छोटी डिस्टेंसेस के बारे में हम नई वीडियो में करेंगे। सपोज आपको क्या करना है इसमें, estimation of very small distances आपको ये करना है, आपको फाइंड आउट करना है हम कौन कौन सी के लिए हम कौन सा मेथड इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं, ठीक है। उसके अलावा आपको जो लार्ज डिस्टेंस है हमारी, जो मैंने आपको लार्ज डिस्टेंसेस कराई हैं, आपको इसके एग्जाम्पल है two point one, two point two, two point three, two point four, four example है, वो आपको कॉपी में करने हैं, उसकी वीडियोज़ आपको मिलेगी, लेकिन एक बार आपको उसको ट्राई करना है। ओके डियर स्टूडेंट, कोई भी डाउट हो आप मुझसे पूछ सकते हैं। Thank you.